सपनों की बहादुरी। राजस्थान के गाँव में एक छोटे से गाँव में विक्रम नामक एक लड़का रहता था। उसके दोस्त किसान या शिल्पकार बनने के लिए सपना देखते हैं, विक्रम अलग सपना देखता था, वह पेशेवर कलाकार बनना चाहता था। बचपन से ही विक्रम के पास पेंटिंग और ड्राइंग के लिए प्राकृतिक प्रतिभा थी। वह गाँव के जीवन की दृश्यों को छवियों में बनाने में लगा रहता था, अपने चित्रों में उसकी आसपास की सुंदरता और जीवन की चंचलता को खूबसूरती से बयां करता था। पर उसके कार्यों को उनके परिवार और पड़ोसियों की अनदेखी और अस्वीकृति मिली, जो कला को एक बेकार और अप्राकृतिक पुरुषार्थ मानते थे। लेकिन विक्रम को कुछ नहीं रोक सकता था। वह अपने सपनों को प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ने के लिए तैयार था। एक दिन विक्रम ने जयपुर में आयोजित एक प्रतियोगिता के बारे में सुना। इस प्रतियोगिता में विजेता को नाम, शोहरत और भविष्य के लिए एक बड़ा नकद पुरस्कार मिलेगा। यह एक जीवन का मौका था, लेकिन रास्ते में चुनौतियों की भरमार थी। विक्रम ने निर्धारित किया कि वह इस अवसर को पकड़ेगा। उसने अपने पढ़ाई में नई ऊर्जा लाई और अपनी प्रतिभा को निखारने के लिए हर संभव प्रयास किया। और जब प्रतियोगिता का दिन आया, वह उसके लिए पूरी तरह से तैयार था। अदालत में विक्रम के दिल की धड़कनें बढ़ गईं। और जब उसका नाम विजेता के रूप में घोषित हुआ, तो उसने यह सोचा ही नहीं था कि वह इतना दूर आएगा। वह खुशी के आँसू बहाता हुआ अपने परिवार के बीच लौटा और अपने सपनों को प्राप्त करने की अपनी अद्भुत यात्रा के बारे में उन्हें सुनाया। विक्रम की जीत उसकी गाँव के लिए गर्व की बात थी। वह अब न केवल एक कलाकार था, बल्कि एक संवेदनशीलता और प्रेरणा का प्रतीक भी बन गया था। और जब वह गाँव में वापस आया तो वह अपने पूरे समुदाय के लिए एक आदर्श बन गया था। विक्रम के सफलता के प्रसंग के बाद उसका जीवन एक नई रोशनी से भर गया। वह अब कला के माध्यम से समाज को संदेश देने का साधन बन गया था। उसने अपने गाँव में कला के क्षेत्र में जागरूकता फैलाने के लिए एक आदर्श स्थान स्थापित किया। विक्रम ने अपनी कला को गाँव के विद्यालयों और समाज के उत्सवों में शामिल किया, जिससे न केवल स्थानीय लोगों को संवेदनशीलता के प्रति उत्साह बढ़ा, बल्कि उसने अपने कला के माध्यम से सामाजिक समस्याओं पर भी ध्यान दिया। विक्रम की यह कार्यशैली समाज में आदर्शों की ऊर्जा को संदेशित करने में सफल रही। उसके चित्रों में छुपी आत्मा की गहराई और उसकी जीवन दर्शन का अद्भुत रूप लोगों को प्रेरित किया।
इस रूप में विक्रम ने सिर्फ अपने सपनों को पूरा किया ही नहीं, बल्कि उसने अपनी सफलता को और भी अधिक लोगों के साथ साझा करके समाज के उत्थान में भी योगदान दिया। विक्रम की कहानी समाप्त होते ही उसका गांव न केवल एक सशक्त और समृद्ध समुदाय के रूप में नजर आने लगा, बल्कि उसके चारों ओर के लोग भी सपनों की पूर्ति की ओर प्रेरित होने लगे। विक्रम की बहादुरी और उसकी कला ने न सिर्फ उसकी खुद की जिंदगी को बदल दिया, बल्कि उसने अपने परिवार, समाज और समुदाय के लिए एक नया दौर शुरू किया। विक्रम की कहानी हमें यह सिखाती है कि अपने सपनों के पीछे पीछे भागना हमें अपनी सीमाओं को पार करने की शक्ति देता है। जब हम अपने सपनों को पूरा करने के लिए प्रतिबद्ध होते हैं, तो हमारे सामने कोई भी कठिनाई हमें रोकने में सक्षम नहीं हो सकती। विक्रम ने अपनी साहसिकता, प्रतिबद्धता और संघर्ष के माध्यम से अपने सपनों को साकार किया और अपने और अपने समाज के लिए एक नया मार्ग प्रशस्त किया। विक्रम की कहानी हमें यह भी याद दिलाती है कि हर कोई अपने जीवन में कुछ कर सकता है, चाहे वह जितना भी असमर्थ या अप्राप्त नजर आए। जरूरत है बस एक सपने की और उसे पूरा करने के लिए तैयारी और मेहनत की। जब हम सपनों के पीछे भागते हैं तो जीवन हमें नई दिशा और ऊंचाइयों की ओर ले जाता है। विक्रम की कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि सफलता के लिए सफलता के रास्ते पर चलते समय हारना नहीं, बल्कि विफलता को अपने पुनः प्रयासों में रूपांतरित करना होता है। विक्रम ने भी कई बार असफलता का सामना किया, लेकिन वह हार नहीं माना और अपने सपनों को पूरा करने के लिए पुनः प्रयत्न किया। इस तरह की अनथक मेहनत और निरंतर प्रेरणा ही उसको अपने लक्ष्य तक पहुंचाई। विक्रम की कहानी एक प्रेरणादायक उदाहरण है जो हमें यह सिखाती है कि अपने सपनों को पूरा करने के लिए हमें साहस और उत्साह के साथ अपने मार्ग पर अग्रसर होना चाहिए।